हेलो फ्रेंट आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चानल एक्सपर्ट स्टेडी में फ्रेंट आभी हम बात करने वाले हैं रेल्वे गुरूप डी मोडिफिकेशन लिंक के रिगार्डिंग वैसे केरिट जिनों ने अपनी उपरेंटेसीप रेल्वे इस्टेबलिसमेंट से की है तो फ्रेंट इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो फ़्री चैनल को सब्स्राइब कर दीजेगा और साथ में बेल आइकन को फ्रेस् कर दीजेगा जैसा कि आप सभी को पता है कि हम लोग की परमूख मांगे जो है वह रेलवे गुरूप D 2019 की भरती में मोडिफिकेशन लिंक को ले करके है और फिर्ण मोडिफिकेशन लिंक की मांग हम लोग इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम लोगों ने एक साल पुड़ी मेहनत और इमंदारी से रेलवे को दिया है तो फिर्ण हम लोग को मोडिफिकेशन लिंक मिलना चाहिए और फिर्ण आपने देखा होगा कि रेलवे बोट के दौरा रेलवे गुरूप डी 2019 की भरती में कई बार संसोधित किया गया है कई बार नए नये अमेंडमेंट लाए गया है और फिर्ण भरती पड़किरिया में बदलाब भी किया गया है जैसा कि आप सभी को पता होगा कि railway boot के द्वारा कई बर modification लिंक दिया गया था और वैसे connect जिनों ने अपनी apprenticeship 1242 उनीस के पहले किया था तो उन्हीं लोगों को railway boot के द्वारा मोका दिया गया कि आप लोग modification करके आ जाईए लेकिन फिन 1242 उनीस के बाद नहीं किया गया संसोधित किया गया उनका financial air पहले फुर्व में 18 से 19 ठीक है 2018 से 19 रखा गया था कि आप लोग का financial air जो होना चाहिए 2018 से 19 होना चाहिए तो फिर उनका जो amendment आया जिसमें कि बाद में कहा गया कि आपका जो certificate जो मान होगा आप at the time of document verification यानि कि document verification तक कि आपको मान कर दिया गया है यानि कि आप at the time of document verification तक कि आप certificate दे सकते हैं यानि कि यह सब बदलाब किये गया है जब EWS के निये में बदलाब हो सकता है तो जिन्हों ने railway को एक साल दिया है और उन्हों ने बारा चार दोय उनिस के बाद complete किया है तो उनको क्यूं नहीं यहां पर reservation दिया जा सकता है तो फ्रेंड यहां पर उनको भी reservation मिलना चाहिए लेकिन railway मंत्राले जो है आरवी पर्टना का यह reply आया था कि आपका जो cut-up है 12.4.19 का है इसलिए हम आपको यहां पर relief नहीं दे सकते हैं तो फ्रेंड आप लोग बताईए कि एक ही भरती में दो नियम कैसे हो सकता है यहां पर वैसे candidate को भी benefit मिलना चाहिए जिन्होंने अपनी apprenticeship 12.4.19 के बाद complete की है क्योंकि यहां पर देखा गया है कि railway के दौरा कई बार modification link दिया गया है बहुत सारे candidate ऐसे थे जिन्होंने apprenticeship तो कर रखी थी लेकिन form भरते time yes नहीं किया थे यह गलती यह गलती बच्चों का है ठीक है यह रेल्वे का गलती नहीं था फिर भी रेल्वे के दौरा इन बच्चों को दिया गया तो फ्रेंड वैसे candidate को क्यों नहीं दिया जाएगा जो कि railway से 12.4.19 के बाद apprenticeship किया है चलिए बात करते हैं एक railway मंत्री जी का reply के ऊपर फ्रेंड यहां पर आप देख सकते हैं भारत सरकार रेल मंत्राले जो कि लोग सबाद 6-42 का यह अंत्रांकित प्रश्ण पूछा गया था रेल्वे मंत्री जी से कि योगपरसी च्छू हेतु रिखतिया यह 56-24 जो की सूसरी मीमी चक्रवर्थी के द्वारा पूछा गया था कि क्या रेल मंत्री यह बताने की किरिपा कड़ेंगे कि क्या सीख्चू अधिनियम 1971 की धारा 22 के संसोधित प्रभधान के अनुशार रेल्वे जैसे अधोगी पर्शिष्ठानों में केंद सरकार के परसीच्छित बेफार परसीच्छो की सीधी नीती तैयार करने के बावजूद योग परसीच्छित वेक्तियों को रोजगार नहीं दिया गया है और खाव में पूछा गया था कि यदि हा तो इस समद्ध में सरकार को प्राप्त अनुरोध का बेवरा क्या है और रेल मंत्राले अगर इन सभी को नोकडी दिया है तो उसका बेवरा भी पूछा गया था और विभीन जोणर रेल्वे में योग और सफल पर सिच्छुओ की कि रिख्त्यों के समद्ध में उनसे प्राप्त की गई सुचना क्या है और सरकार का कुछल विपार पर सिच्छुओ को रोजगार प्रदान करने है तो क्या निर्देश ओर अधि सुचना है तथा इसके लिए निवधारित समय सीमा क्या है देखिए यहां पे इन्होंने समय सीमा भी पूछा था कि आप अपनी समय सीमा बताए कि आप भरती पड़किरिया को कितना टाइम में कंप्लीट करवाते हैं ठीक है यह इनसे पूछा गया था और तो फिर यहां पे रेल मंत्री जी का यहां पे क्या रिप्लाई आता है कि रेल संचार की वीवरन सभा पटर पर रख दिया गया यानि कि जो भी वीवरन है उसको सभा में रख दिया गया है यह इनका कहना है और यहां पर देख सकते हैं कि योग पर सिच्चु है तो रिक्तियों के समद्ध में 6-4-22 को लोग सभ मिमी चक्रवर्ती के अंत्रिक प्रश्ण इतना कि उत्तर से संबंद्ध वीवरन ठीक है तो रेले मंत्री जी का यहां पे जबाब आता है कि जी नहीं प्रश्ण नहीं उठता है और यहां पे देखे गव में क्या कह रहे हैं कि पर सिच्चु अधिनिव में 1961 की धारा 22 में सं हैं इन्होंने पार्ट करम को पूरा कर लिया उन्हें 20% की सीमा थक्राथ्मिक्त दिया जाने के समन्ध में अधेस जारी कि गए थे यह यानि कि यह इनोंने यह कह रहे हैं कि रिले में लेवल 1 की जो रिकुट्मेंट है उसमें 20% CCA वालों को दिया जाता है इनका कहना है रि इंद्रिक्रित रोजगार सुचना विग्यापन संक्या 2018 यानि कि 2018 की जो एक्विट्मेंट ग्रूप D का आया था उसके बारे में यहां पे कहा जा रहा है कि अंतरगत आवजित की गई भरती में 5290 का हीहां पे सीरेक्शन हो यहां फायदा है यहां पे यहां सीट पुलपिल होना चाहिए लेकिन यहां पर क्या कर लिया गया कि 1290 के बाद जो भी सीट बच्छा उसे जेनरल कंड़ेट में कंसिडर कर लिया गया और केंद्रिक्रित रोजगार अधिसुचना यहां पर भाड़ा भी जाएगा तो फिल किया है तो सोच सकते हैं कि यहां पर भरतिया जो है रिक्तिया रहने वाला है यहां पर मुश्कीश अगर भड़ा भी जाएगा तो 10-12,000 से ज्यादा सीट फुल फुल नहीं किया जाएगा आप देख लीजेगा ठीक है अगर यहां सीट नहीं भरता है तो फिर यह जो है जेनरल कंड़ेट में कंसिडर कर लिया जाएगा लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए अगर यहां सीट रिक्तिया रह जाता है तो फिर नेक जैसे ही सुप्रीम कोट से कोई अपडेट्स आता है मैं आप लोग को बताने का परियास करूंगा तो फिर आज के लिए इतना ही रखता हूं